नमस्कार, ऐसे सुज़ा में आपका स्वागत है, मैं हूँ शिक्मार्तिवारी, सबसे पहले आप सभी को अंतरास्थिये महिला दिवस की हार्दिक सुपकमनाई, आज महिलाओं को हम सुपकमनाई दे रहे हैं, आज के दिन मीडिया जो हैं, वो उन महिलाओं के पास जाती है, जिनके कोई पहचान होती है, जो बड़े पदों पर रहते हैं, लेकिन आज हम एक ऐसी महिला के पास आये हैं, एक ऐसे युवा समासेवी की साथ, जो उस महिला के कुछ करना चाते हैं, आपने दोवार कारिकरम यूट्यूब पे देखे हैं, सारू ठेक ही, एक महिला, एक मा बदीर विमंदित हैं, और एसे मा के पास भरत गोड जो की रतंगर तैसिल के लोह गाउं के हैं, उन्होंने कारिकरम यूट्यूब पे देखा, तो उन्होंने का कि तिवार जी मैं उस महिला से मिलना चाता हूं, जिनके सातों बचे विमंदित हैं, मैं उसके लिए कुछ करन पड़ा, क्योंकि सातों विमंदित बच्चे हैं, जिससे आसपास ये लोग ताने मा रहेते, मजाक उड़ा रहेते, तो ये महिला यहां खेतों में आकर बस गई, और आज हम पुने आपको दिखाना चाहेंगे, और बरजी उनसे मिलना चाहेंगे, आईए चलते हैं, धानी आप देख रहे हैं, बहुनलाल मेगवाल की धानी है, जिनके सात बच्चे हैं, और सातों विमंदित हैं, और हमें देख कर आप देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं, और आज रतनगड की वासमा से भी भरत गोड उनसे मिलने के लिए हैं, उन्होंने यूट्यूब पे का सामने आ रहे हैं इन्हें के साथ बच्चे हैं जो वीमंदित हैं और इनसे मिलने के लिए आज रतन गडगिवा समा से भी बरजी गोड यहां पर आए हैं मेरे साथ इन्होंने यूट्यूब पे कारिकरम देखा और इनकी पीड़ा को समझा है यह देखे यह बड़े बेटे हैं बहुत लाजी के और कोई आता है तो बहुत प्रसंद होते हैं क्योंकि कोई यहां आता ही नहीं है और कोई आता है तो इनके समझ में आ जाता है कि कोई हमारे लिए आया है यह देखिए कितना खुस है वैसे खुस ही रहते हैं कि उनको पता ही नहीं है कि भगवान ने उनके साथ क्या किया है उनको ऐसे इस्तिति में बना दिया है आप को दिखा रहे हैं यह देखिए एक बेटी है जो यह एक भगवान का थान इसके उपर खड़ी है और यह बड़ी बेटी है जिसके साधी की थी लेकिन सुस्रोल वाले इसको ले जा नहीं रहे हैं क्योंकि कोई ऐसे बचों के पास रही नहीं रहना चाता है देखिए चरन चुरी ही है आकर यह बड़ी बेटी है कि हाली में इस कमरे का निर्वान ओम जी के द्वारा करवाए गया था जो कि प्रियाश्य वासनस्तान चलाते हैं बापु जिन्दर सिंग्ग को लेस के डारिक्टर है यह सबसे बड़ी बेटी है बॉनलाजी की यह उससे छोटी बेटी है दो बेटिया है पांच बेटे है और साथ बच्चे सातो वीमंदित है यह बोनलाजी की द्रम पत्मी है इन साथों बच्चों की माँ और यह आप देख रहे हैं और यह पांस नमर बेटा है बरजी गोड आज यहां पर आए है पुरुपारसत प्रकाजी भी इन के साथ है बरजी गोड जी से पूछ रहे हैं कि किस चीज क्या वश्यक्ता है आपको मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ आज अंतराश्टिय महिला दिवस है और ऐसी महिलाओं से मिलने के लिए आए हैं जिनके साथ यह का जा सकता है कि बगवाने भी इन्याई की हैं एक माँ को आप देख रहे हैं इनके साथ बच्चे सातों मिमंदित हैं जिनमें दो बेटिया है और पांच बेटे हैं देखे बच्चे कितने प्रसंद होते हैं जब कोई आता है इनके घर देखे बेटिया बहुत प्रसंद हो रही है आज अंतरास्टे महिला दिवस हैं और लोग महिलाओं के लेकुष करने का संकल्द करते हैं लेकिन जुरूरतमद होते हैं उनके पास कोई नहीं जाता ऐसे लोगों के पास और ऐसी डानी में रहते है जहांं पर आम लोग भी नहीं पहुंचते इनके पास लेकिन हमने जब इनकी पीड़ा को देखा तो बहुत सारे लोगों को यहां से जुड़ा ओम जी गुर्जजों के प्रिया से वास्नस्तान चलाते हैं उन्होंने इनके दो बचों को अपने स्कूल में रख रखा है और उन्होंने ये कमरा भी उनके लिए बनवाय है उन्हीं के माद्यम से में इस प्रिवार से जुड़ा और आज जिले के प्रसित बामासा और समासेवी बरजी गोड़ जो की रतंगर तैसिल के लोहगाओं के हैं वो आये हैं उन्होंने यूट्यूब पर कारिकरम देखा और मदद के लिए वो यहां पर आये हैं फिर कहना चाहूंगा कि आज हम अंतराष्टे मईला दियूस मना रहे हैं और अक्सर देखने में आता कि गोवर्मेंट की जो योजना ही होती है वो ऐसे लोगों के पास पहुंचती है जिनके पास पहले से बहुत कुछ होता है या उनको योजनाओं का बहुत सरा फाइदा मिला होता है लेकिन आज अंतराष्टे मईला दियूस पर जो योवा हमारे साथ आए हैं भरजी गोड़ है जिन्हों ने यूट्यूब पे कारिकरम देखा और इस परिवार के बारे में जानकारी प्राप्तुई की किस तरह से बहुनला जी उनकी ध्रमपत्नी है इनके साथ बच्चे सातों विमंदित है दो बच्चे सुजानगट के प्रिया सिवसंस्तान में पढ़ रहे हैं यानि उनको जीवन जीने की कलास चिकाने का प्रियास क बेटे है, एक छिकलाव एक बेटावर, जो अंदर आप देख रहे थे, तो इनको पता ही नहीं है, कि हम क्या है, हमने बगवान को कैसा बरा दिया है, अगर हमारे अंदर मानाँ अथा था हम सोचें की इनके लिए हम क्या कर सकते है, क्योंकि इनके लिए नहीं कोई सुख है नहीं कोई दुख है क्योंकि इतनी इनके अंदर समझ भी नहीं है तकलिव किसी को है तो इन माबाप को है जो इन साथ बचलों को पाल रहे है और चाहिए की हमें इनकी मदद करे और आज मदद के लिए एक युवा आया है आज के युवाओं के दिमाग में ये रहता है कि पैसा आ जाता तो वो विलासिता पुन जीवन जीना चाहते हैं अच्छे कपड़े पहनते हैं अच्छे होटलों में जाते हैं मैं नहीं कहना चाहूंगा क्या क्या करते हैं लेकिन ये वो युवा है जिन्न बरद गोड आज इस माँ और इन बेटियों की मदद के लिए हां पर पहुंचे हैं सेलूट करता हूं में इस युवा की सोच को बहुत जरूरी है कि ऐसे लोगों की मदद करें क्योंकि किसी केमन में यह होता है कि उनके बेटे बेटिया उनकी मदद करेंगे लेकिन यह वो पचास हजार उपए की मदद इस परिवार की कर रहा हूं और वो भी इनको यह चेक देंगे यह घर आप देख रहे हैं बहुनलाल मेगवाल जी का पूरी टीम के साथ अपने मित्रों के साथ यहां पर आए हैं बच्चों के लिए प्रसाद मिठाई विगर भी लाए है सेलूट करते हूं मैं स्युवा को जितनी सरा ना करूं कम है आज के युवा के पास अब पैसा आता है तो वो उनको विलाशित पॉंट जीवन में खर्च करना चाहते हैं लेकिन इस युवा को मैंने देखा हमेशा दिमाग में रहता कि किस की मदद करूं क्या करूं पंजाब के एक स्टेडियम में 11 रुपे की रासी हाली में परदान की है मैंने भी हाली में पंजाब की यतरह इनके साथ की है समाज के लिए अनेकों कारे आपने की हैं और 50,000 रुपे की रासी का चेक बना रहे हैं इस परिवार की मदद के लिए आज अंतराष्टे मेलादी उस पर इस मा के मदद करने के लिए भरत गोड अपने गाउन लोगा से आए हैं इस मा की इन बेहनों की मदद की जा रही है मुमरलाल बेक्वाल के नाम से 50,000 रुपे का चेक बनाए जा रहा है आज मेरा कारे करम बनाना सार्तक हो गया इस यूआ के करन देखिए इंतरास्टे मेला दी उसकी सार्तकता अपनी मा समान इस मेला और बेहनों के लिए 50,000 रुपे गिरासी का चेक परदान कर रहे है बरत गोड 10 वर्षों से मैं पत्रगा जिता कर रहा हूं मेरे पर्तिक दर्सक जानते हैं कि मेरा प्यास हमेसा रहता है कि समाज में कुछ जागरती आई समाज को कुछ मदद मिले और मेरे प्यास सार्तक होते है मेरे ऐसे दर्सक है जो मेरी एक एक बात को सुनते है और उस पर कुछ न कुछ करने का ज़जबा रखते है और मैं आज सेलूट करता हूँ इस यूआ को भरत गोड मेरे छोटे भाई के समान है इन्होंने यूट्यूब पे मेरा कारिकरम देखा और तुरंत यूट्यूब से नमर निकाल कर मुझे कोलकिया की भाईया मैं इनकी मदद करना चाता हूँ और आज एंतराश्टे महिला दियो इस पर मां की मदद करने के लिए मेरे साथ याँ पर पहुंचे है बोलना नहीं चाते हैं पहले भी मैंने कहा कि आप जैसे यूओं को मैं टीवी पे दिखाऊंगा तो अन्य यूओं को प्रेणा मिलेगी कि पैसा के विलाज शिता की लिए नहीं होता है पैसा वो सार्तळके जब किसी के मदद करें जरुत बंधो को दे कोई पैसा साथ लेकर नहीं जाएगा आलांकि यह सब जानते हैं कि हमारे पास जो धन अपने योगदान कर रहे हैं और अभी जो चालिस सईद होए थे उनको भी इसने एकाउन एकाउन नजार रिप्या हर सईद को इसने वेट किया है और जो यह काम कर रहे हैं समास्यवा के लिए और विशेश यह है कि जो जिसके कुछ भी नहीं है उसको वेदी अपन देते ना उसमें बहुत अच्छा भगवान सुनता भी उनकी और मैं तो भरत बारगों के लिए कहूंगा कि भगवान इनको राद दिन चोगना राज चोगना धंदे और इसी समास्यवा में लगाते रहें और भगवान इनकी सब मनोकामना पूरी करे माता रानी बहुत अच्छे बात आज अंतराश्टे महिला दिवस हैं मैंने बहुत बड़ी-बड़ी महिलाओं से बड़े-बड़े नेताओं से बाचित कि दिये मैं इस मासे बाचित करना चाहूंगा कतो बड़ी आलाग रहे एक बेटो है अज थाई मदद के लिए बेज्जाइब धन्ने वाजान मारी आत अंकर देखिए जब यह मार हो रही है तो भरत कर रहे हैं रोने की जूरूत नहीं है मैं तेरा बैटा हूं कभी भी मदद की जूरूत की मुझे फोन करना में तयार होंगा यह जजबा है और आज अंतराश्टे महिला दिवस पर यह कारिकरम बनाकर मुझे लग रहा कि मैंने सब्स परकर मुझे बनाए हैं और यह परिष्तित है की जब सत्यूग में बगवान थे राक्सस भी थे तो मैं कहूंगा कल्यूग में भे बगवान है ऐसे लोग बगवान का रूप यह लोगों को मारते राक्सस है हर यूद राक्सस वे रूप सब काएग ज़ embracit होता है से यह ते होता है कि कौन राक्सस है और कौन देउता है यह से युवा देउता है और भगवान इनको स्वस्त रखे लंबी उम्र दे खुब धन दे ताकि इसे लोगों की मंदद करने के लिए हमेशा आगे आते रहे मेरे साथ बहुत सारे लोग आए हैं और मैं तमाम दर्सकों से निवेदन करना चाओंगा कि अगर भगवान ने आपको कुछ दिया तो उन लोगों के लिए कुछ करें जिनको इसकी जरूरत है भगवान आपको कितना गुना देगा यह आपको आगे पता चलेगा आज मैं फिर यहां पर आया हूँ और मैं चाओंगा बार-बार इस परिवार के साथ मैं आता रहा हूँ इनकी मदद होती रहे क्योंकि आपको सब पता है कि यह जिस उमर में है यह और ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते इनको अपने ओलाद से कोई उमीद भी नहीं है ओलाद को ही इन्से उमीद है नमस्कार देखे माथे से लगया है चेक को 91,000 उपे की राज़ी का चेक परदान के आगे है अब 33 गाड़ी को निकालने की है सबी जा रहे हैं गाड़ी को यहां से निकालने के लिए फस कही है रहे हैं यह देखे बहुत ही कुछ हो रहा है यह इन भाई बैनों की मदद की है आज परदी ने और यह भी विदा करने के लिए आपर आया है परदान की है बातर परदा है